This video only for education purpose. For illegal activities user will be guilty, not the channel and the trainer.
Hello guys, कैसे हैं आप लोग? I hope आप हमेशा की तरह अच्छे होंगे। मैं हूं शिवशंकर और आपका स्वागत करता हूं सी एच वर्जन नाइन के मॉड्यूल नंबर सिक्स में। तो गाइस आज हम malwares के बारे में जानने की कोशिश करेंगे, what is the malware threats और कैसे ये वर्क करता है किसी भी सिस्टम को हैक करने के लिए और कैसे इसका यूज़ होता है। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। और बताना चाहूँगा, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि जितने भी आने वाली वीडियोज़ हैं उसके सारी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो let's start. तो इस जो मॉड्यूल का जो हमारा मेन ऑब्जेक्टिव है वो क्या है, इसमें हम malwares के बारे में जानेंगे, malwares के बारे में थोड़ा इंट्रोडक्शन लेंगे, उसके बाद उसके टेक्निक्स के बारे में जानेंगे, फिर थोड़ा सा हम trojan वायरसेस और उसके टाइप्स के बारे में जानेंगे और इस सिस्टम को कैसे अफेक्ट करता है, और थोड़ा सा बहुत virus के बारे में जानेंगे, उसके टाइप और ये जो फाइल्स होती है computer में उनको कैसे इम्पैक्ट करता है, और जो computer की जो worms हैं उनके बारे में जानेंगे और इनके जितने प्रोसेस हैं सारे एनालाइज करेंगे, और फिर हम malware पे पेनिट्रेशन टेस्टिंग के बारे में थोड़ी सी नॉलेज लेंगे। तो ये हमारा मॉड्यूल का ऑब्जेक्टिव था। तो यहाँ पे आपको इंट्रोडक्शन मिल रहा है malware से। तो malware एक है ना मैलिशियस सॉफ्टवेयर होता है जो आपके computer में जितने भी सिस्टम है सबको डैमेज कर देता है और पूरा एक्सेस और लिमिटेड जितना पूरा कंट्रोल होगा ना आपके सिस्टम में, जो आप सोच नहीं सकते, तो सारा एक्सेस उसके पास उस malware के सॉफ्टवेयर के थ्रू चला जाता है। तो यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स हैं malwares के बारे में, जिसे हम TrojanHorse, backdoor attack होता है, एक रूटकिट, Ransomware. आपने Ransomware के बारे में बहुत कुछ सुना होगा यूट्यूब वगैरह न्यूज़ पे कि आपका सिस्टम हैक कर लिया जाता है, इंक्रिप्ट कर दिया जाता है, उसके बदले में आपसे कुछ फिरौती मांगी जाती है। उस तरीके के जो टेक्निकल malware होते हैं उसको हम Ransomware कहते हैं। उसके बाद एक Adware नाम का है, viruses, bomb, worm, spyware, botnet, crypter, मतलब काफ़ी सारे आपको malware देखने को मिल जाएंगे। तो बेसिकली क्या होता है, malware एक ऐसा मैलिशियस सॉफ्टवेयर होता है जो आपके जितने भी computer में अंदर सिक्योरिटी सिस्टम्स हैं और जितने भी प्रोग्राम चल रहे हैं सबको डैमेज करता है, और जितने भी लिमिटेड मतलब पूरा एक्सेस आपका फुल कंट्रोल हो जाता है आपके सिस्टम पे इस malware के थ्रू। अगर आप किसी के सिस्टम में malware अटैक कर देंगे तो आप है ना उसके computer का पूरा एक्सेस ले सकते हैं, या किसी भी सिस्टम का किसी भी नेटवर्क के अंदर आप आराम से बैठ के उसका एक्सेस ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैं कुछ डिफरेंट वेव्स के वेज के बारे में जानेंगे, जैसे कि malware कैसे किसी सिस्टम में आता है। इसके कुछ सारे बहुत सारे तरीके होते हैं, जैसे कि मान के चलिए आपने आ, किसी के फ़ोन में इंस्टॉल कर दिया, या I R C की मदद से, या कोई पेन ड्राइव वगैरह के यूज़ से, या फिर आपने कोई अटैचमेंट भेजी है मेल के थ्रू जिससे वो malware एक्टिव हो गया और उसके computer में एक्सेस ले चुका उसका। और कुछ सिस्टम के भी बग्स होते हैं सॉफ्टवेयर वगैरह के। आपको मालूम होना चाहिए कि फ्लिपकार्ट हो गया, पेटीएम हो गया, और ये बड़ी बड़ी साइट्सें होती हैं, अगर आप उसमें बग्स ढूंढते हैं तो आपको अच्छा खासा पैसा देती है, तो जिसे हम बग बाउंड्री भी कहते हैं। तो आप उसमें भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं और खूब सारा पैसा कमा सकते हैं। फाइल शेयरिंग से भी आप malware को इंस्टॉल कर सकते हैं, फेक प्रोग्राम्स के थ्रू भी आप कर सकते हैं। और इन वीडियो में ना जैसे इसके प्रैक्टिकल बनाने के बाद हम malware बनाना भी सीखेंगे, कैसे हम malware बनाते हैं और कैसे हम अपनी कंपनी को प्रोटेक्ट कर सकते हैं हैकर्स के थ्रू। तो यहाँ पे कुछ टेक्निक्स के बारे में दी हुई है जिसके थ्रू हैकर्स जो है malware को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं वेब के ऊपर। थोड़ा आप इसको पढ़ लीजिएगा, मैं आगे आपको बताता हूँ। इसका आप स्क्रीनशॉट लीजिए और थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा आप। यहाँ पर trojan वायरसेस के द्वारा जो फाइनेंशियल लॉस हुए हैं उसके बारे में यहाँ पे दिया गया है। जैसे कि अगर आप देखें कनाडा में, कनाडा में इस टाइम एक सौ बयालीस हज़ार का यहाँ पे थोड़ा, अब हम trojan virus के बारे में जानेंगे। और trojan होता क्या है, एक ये भी एक तरह से मालिशियस और हार्मफुल कोड होता है। इसके अंदर बहुत सारी कोडिंग्स का यूज़ करके, प्रोग्रामिंग का यूज़ करके हम पूरे सिस्टम का कंट्रोल लेते हैं और उसके डैमेज के लिए नुकसानदायक कारण बनते हैं। तो इसका भी जैसे कि मान के चलिए अगर आपने हार्ड डिस्क वगैरह में भी आपकी एलोकेशन हो जाती है, ये बहुत ही खतरनाक virus होता है और ये फुल एक्सेस आपके computer से ले सकता है, तो थोड़ा सा बच के रहिएगा आप इस virus से। अब यहाँ पे जो हैकर्स लोग होते हैं वो trojan का यूज़ कैसे करते हैं, तो क्या करते हैं जो क्या करते हैं हैकर्स लोग, क्या करते हैं बेसिकली वो आपके फाइल्स को डिलीट कर देंगे या रिप्लेस कर देंगे अपने सॉफ्टवेयर से। उसके बाद फिर फायरवॉल्स के रूल और antivirus को डिसेबल कर देंगे। उसके बाद डोज अटैक्स वगैरह करते हैं, बैकडोर एंट्री भी करते हैं जिससे आपका रिमोट एक्सेस लिया जा सके। उसके बाद कोई मान के चलिए आपने आ, कुछ काम कर रहे हैं, आपका कैमरा ऑन है, उसकी आ, इन्होंने स्क्रीनशॉट ले लिया ऑडियो और वीडियो के, और प्रॉक्सी सर्वर को भी काफ़ी नुकसान पहुंचाते हैं ये ट्रोजन्स। और भी बहुत कुछ है, आगे जानेंगे इसके बारे में। जैसे कि हमने क्या करते हैं, कीलॉगर्स भी इंस्टॉल कर देंगे ना आपके इसमें लैपटॉप में या सिस्टम में, तो आप जो भी एंट्री करेंगे उसकी सारी आपको डिटेल्स मिलती रहेगी हैकर्स को। तो मैंने आपको इसके बारे में पहले भी बताया है क्या होते हैं कीलॉगर्स, अगर नहीं देखा आपने तो हमारी पिछली वीडियोस में जाकर कीलॉगर्स के बारे में जान सकते हैं। अब यहाँ पे जो trojan virus होते हैं वो कौन कौन से पोर्ट का यूज़ करते हैं जो कॉमन है उनके लिए, तो यहाँ पे आप पोर्ट नंबर के बारे में जान सकते हैं। बेसिकली मैं दो तीन पोर्ट के नाम बता देता हूँ, डेथ पोर्ट और पोर्ट नंबर ट्वेंटी सेना स्पाई, और ट्वेंटी टू नंबर जो पोर्ट होगा आपका वो सॉफ्ट के लिए, मतलब काफ़ी सारे, जैसे कि पोर्ट नंबर ट्वेंटी थ्री मैंने बताया टेलनेट के लिए लिया जाता है, तो वैसे ही trojan virus भी क्या करता है आपके सिस्टम का एक्सेस लेने के लिए पोर्ट नंबर ट्वेंटी थ्री का यूज़ करते हुए टीनी टेलनेट सर्वर का यूज़ करता है। तो यहाँ पे काफ़ी सारे आपको देखने को मिल जाएंगे कौन कौन सी सर्विसेज होती हैं और कौन कौन से पोर्ट पे चलती है।
अब जो हैकर्स होते हैं वो कैसे trojan को इन्फेक्ट करते हैं सिस्टम में, जैसे कि मान के चलिए वो पहले क्या करते हैं, trojan हॉर्स कंस्ट्रक्शन किट का यूज़ करते हुए एक virus बनाते हैं, फिर उसको ड्रॉपर की यूज़ की तरह उसके अंदर काफ़ी सारी मैलिशियस कोडिंग वगैरह करके आप जो टारगेट सिस्टम होता है उसको भेज देता है। तो जैसे ही आप उस टारगेट पे क्लिक करते हैं वो virus आपके इसमें इंक्लूड हो जाता है और ये एग्जीक्यूट करते हुए सारा एक्सेस आपके सिस्टम को दे देगा। और यहाँ पे कुछ कंस्ट्रक्शन किट दी गई हैं जिसके थ्रू से TrojanHorse को बनाया जाता है। इसमें कंस्ट्रक्ट trojan नाम का भी एक किट है जो आपको हेल्प करता है अटैकर्स के लिए, उसको काफ़ी सारी मल्टीपल चॉइसेस मिल जाते हैं। उसके बाद trojan एग्जीक्यूशन वाला टूल किट भी आपके लिए मिल जाएगा, TrojanHorse कंस्ट्रक्शन किट्स, ये काफ़ी सारे तीन टिप्स तीन किट्स के बारे में दी गई है यहाँ पे नॉलेज आपको, तो इसमें आप देख सकते हैं कि कैसे इसका यूज़ किया जाता है। फिर हम जानते हैं क्रिप्टर क्या होता है। क्रिप्टर बेसिकली क्या होता है कि ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जो हैकर्स द्वारा यूज़ किया जाता है। वो क्या करते हैं, जो जो उन्होंने वायरसेस बनाए हैं, कीलॉगर्स और टूल जितने भी आपके सिस्टम में इंस्टॉल करेगा उसको हाइड करने के लिए, ताकि उसका जो आपका antivirus है उसको डिटेक्ट ना कर ले, उस सॉफ्टवेयर को हम क्रिप्टर्स कहते हैं। तो इसके यहाँ सारे आपको खूब सारे हिडन साइट क्रिप्टर भी मिल जाएगा, गैलेक्सी क्रिप्टर और ए आई you fluid crypter भी नाम के तीन आपको क्रिप्टर सॉफ्टवेयर मिलते हैं, जिसकी मदद से जो Hacker है टारगेट सिस्टम को आ, टारगेट सिस्टम को पता नहीं लगने देता है कि कैसे उन्होंने आपके सिस्टम में कौन सा सॉफ्टवेयर या कौन सा virus इंस्टॉल किया है। तो क्या होता है बेसिकली जो आपका जो antivirus है वो भी उसको रीड आउट नहीं कर पाता है। अगर आप क्रिप्टर का यूज़ नहीं करेंगे और आपने virus इंस्टॉल कर दिया अपने टारगेट के सिस्टम में, तो आप आसानी से पकड़े जाएंगे, क्योंकि उसका antivirus है वो सारी चीज़ को मॉनिटर कर रहा है कि कौन से पोर्ट्स अप हुए हैं और कौन किस पोर्ट से क्या आया है। तो बेसिकली antivirus का यही मतलब होता है कि आपके सिस्टम को सिक्योर रखा जाए। और ये कुछ दो, दो कुछ क्रिप्टर्स हैं जिनके बारे में और जान लीजिए, size cryogenic crypter, even crypter, sizes crypter, ये भी सारे सॉफ्टवेयर हैं जिनकी मदद से आप आ, अपने virus को इनक्रिप्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको कुछ ट्रोजन्स के टाइप्स के बारे में दिया गया है, जैसे हम botnet trojan, proxy server trojan, remote access trojan और एफ टी पी ट्रोजन्स के बारे में जानेंगे। तो आपको पता ही होगा एफ टी पी क्या होता है, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल होता है, जिससे आप क्या कर सकते हैं, एक क्लाइंट से दूसरे सर्वर या क्लाइंट के बीच में जो भी फाइल का ट्रांसफ़र होता है वो फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल के थ्रू ही होता है। और रिमोट एक्सेस का पता ही आपको कि अगर आपका मैंने रिमोट एक्सेस दे दिया तो आप मेरे सिस्टम में कुछ भी कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कैसे virus का काम होता है और कैसे ये काम करती है। तो एक्चुअली क्या होता है, यहाँ पे पहली दो पिक्चर दिखाई है, एक बिफोर इन्फेक्शन और एक आफ्टर इन्फेक्शन। अगर आपके पास कोई भी क्लीन फाइल है तो कैसे काम करता है, पहले वो फाइल एग्जीक्यूट होती है, फिर फाइल का हेडर लगता है, फिर I P, उसके बाद जो भी प्रोटोकॉल्स होता है, I P मैंने बताया, पोर्ट्स वगैरह यूज जो भी होते हैं वो फाइल के बाद एग्जीक्यूट करता है और उसके बाद प्रोग्राम को स्टार्ट करेगा, ठीक है।
उसके बाद आप एंड करते हैं किसी भी प्रोग्राम को। और अगर आपका इन्फेक्टेड है सिस्टम तो क्या करेगा, पहले भी कोई एग्जीक्यूटिव फाइल है जो इन्फेक्टेड है जिसमें virus है, वो क्या करेगा, पहले तो फाइल हेडर लगाएगा, उसके बाद वो I P protocol से बात करेगा, फिर जो उसने virus को है वो रन कराएगा प्रोग्राम स्टार्ट करने से पहले ही। तो यहाँ पे आप समझ सकते हैं दूसरे पिक्चर में कि जब आपने एग्जीक्यूट किया है फाइल को, जब आपने फाइल इंस्टॉल करी जो इन्फेक्टेड फाइल है, तो उसने I P के बाद सीधा virus को जंप कराया, जंप फिर उसके बाद प्रोग्राम स्टार्ट कराया। बल्कि अगर आपको जो पहले इन्फेक्टेड नहीं है, सिंपल सी फाइल है, उसको आप इंक्लूड कराते हैं तो पहले वो पोर्ट नंबर लेता है, फिर प्रोग्राम को स्टार्ट करेगा और फिर आप प्रोग्राम को एंड कर सकते हैं। बट जो आफ्टर इन्फेक्शन क्या होता है, पहले वो आपका I P address लगाएगा, पोर्ट चूज करेगा कौन सा virus हमारा, जैसे मैंने आपको भी पिछली स्लाइड में बताया था कि ये वाले पोर्ट्स यूज होते हैं पर्टिकुलर trojan और अटैक्स के लिए। तो उसके बाद क्या करता है, ये virus को जंप कराता है, फिर प्रोग्राम स्टार्ट करेगा जो आप प्रोग्राम कर रहे हैं, उसके बाद इस प्रोग्राम को एंड कर दिया जाता है। तो इस तरीके से ये virus वगैरह अटैक करता है, वर्क करते हैं। अब टॉपिक ये उठता है कि ये जो computer virus लोग क्रिएट क्यों करते हैं। तो सिंपल सी लॉजिक है, यहाँ पे आप भी टीवी वगैरह देखते होंगे, काफ़ी सारी न्यूज़ वगैरह आती हैं, तो उसमें अगर हम अकॉर्डिंग किताब के अनुसार जाएँ तो उसमें क्या है, हम क्या करते हैं, जो भी हमारे कॉम्पिटिटर्स हैं उनको डैमेज करने के लिए या फिर फाइनेंशियल बेनिफिट्स के लिए या फिर कुछ रिसर्च प्रोजेक्ट्स में भी हम इसका यूज़ करते हैं। कुछ हम virus अच्छे चीज़ों के लिए बनाते हैं और हम प्रैंक के लिए भी यूज़ करते हैं, वेंडलिज्म के लिए, साइबर टेररिज्म के लिए भी अटैकर्स इस virus का यूज़ करते हैं। जो आतंकवादी वगैरह होते हैं वो साइबर टेररिज्म के लिए virus का निर्माण करते हैं और virus को बनाते हैं। और क्या होता है, अगर आपने कोई पॉलिटिकल मैसेज है डाला है उसको भी डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए इस virus का यूज़ किया जाता है। अब आपको कैसे पता चले कि आपका जो सिस्टम है वो इन्फेक्टेड है virus के थ्रू कि नहीं, और ये कैसे इन्फेक्ट होता है virus से। जैसे कि मान के चलिए आप कभी भी कोई भी सॉफ्टवेयर डाउनलोड करते हैं, उसकी कोई भी सोर्स के बारे में नहीं डिटेल्स लेते, कोई भी सॉफ्टवेयर आपको मिला और आपने उसे डाउनलोड कर लिया, तो जैसे ही आप डाउनलोड करते हैं फाइल एग्जीक्यूट होती है, पोर्ट्स नंबर लगते हैं, उसके बाद वो सर्विसेज चालू हो जाती हैं। और जैसे कि मान के चलिए कोई ईमेल आया है, इन्फेक्टेड अटैचमेंट है उसके अंदर, तो भी आप इन्फेक्ट हो सकते हैं, आपके फ़ोन computer या फ़ोन में virus आ सकता है। या आपने कोई पायरेटेड सॉफ्टवेयर डाउनलोड किया है उससे भी आपको नुकसान पहुंच सकता है काफ़ी। और आप काफ़ी सारे प्लगइन्स वगैरह का यूज़ करते हैं अपना ब्राउज़र में, उसके अंदर भी आपको virus मिल सकते हैं। और आप अगर आप कोई लेटेस्ट antivirus नहीं चला रहे हैं तो भी आपका virus से इन्फेक्टेड हो सकता है आपका सिस्टम और आप तो ध्यान रखिएगा कि आप हमेशा अप टू डेट रहें, अपने antivirus को अपडेट करते रहें, कोई भी फाइल को डाउनलोड ना करें बिना उसकी सोर्स को जाने हुए, पूरा अच्छे से पढ़ लें और किसी भी अननोन मेल का रिप्लाई ना करें। बेसिकली क्या होता है, काफ़ी सारे अटैक सारे मेल से ही होते हैं, DDOSAttack भी उसी से देखा गया काफ़ी, और पायरेटेड सॉफ्टवेयर्स में भी तो काफ़ी ये मिलता है। आप कोई भी जेन्युइन सॉफ्टवेयर को ही डाउनलोड करें और इंस्टॉल करें, तभी आप virus के इन्फेक्ट इन्फेक्ट से बचे रहेंगे।
तो गाइस Ransomware बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक आया है। बेसिकली अभी लेटेस्ट न्यूज़ बहुत काफ़ी चली थी कि Ransomware अटैक हुआ है हमारे इंडिया में और बाकी सारी कंट्रीज़ में भी। तो इसमें क्या होता था कि जो Ransomware अटैक होता था वो क्या करता था, आपकी जो भी डाटाज थे सबको ये इनक्रिप्ट कर देता था, फोल्डर के लिए हाइड कर देता था, मतलब पूरा एक्सेस। जैसे कि मान के चलिए आप कोई भी फाइल खोलते हैं तो उसके लिए आप खोलते हैं तो उससे पहले आपको परमिशन लेनी पड़ती थी, इनक्रिप्ट किया जाता था हैकर्स के द्वारा। तो इसमें आपको Ransomware रैंसम पे करना पड़ता था, अटैकर्स को पैसे देने पड़ते थे, तब जाके आप उस फाइल या फोल्डर को एक्सेस कर पाते थे। तो Ransomware ने अभी हाल ही में बहुत सारा तहलका मचाया हुआ था पूरे वर्ल्ड भर में, और काफ़ी सभी जो इंस्टीट्यूट्स थे, ऑफिशियल ऑफिस वगैरह थे, सभी को काफ़ी नुकसान पहुंचाया गया था इस Ransomware अटैक से। अब यहाँ पे कुछ आपको वायरसेस के बारे में बताना चाहूँगा कि ये कौन-कौन से वायरसेस हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं और ये कैसे इन्फेक्ट करते हैं एक दूसरे को। तो ये सारे कुछ वायरसेस हैं, उनके बारे में आप देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं कि एडॉन्स होता है, माइक्रोस फाइल वगैरह। तो यहाँ पे काफ़ी सारे आपको virus देखने को मिल जाएंगे। और मोस्ट ऑफ जो virus होते हैं या जो worms होते हैं वो रेप्लिकेट करते हैं और क्रिया मतलब बनाया इसलिए जाता है ताकि वो रेप्लिकेट करें और पूरे नेटवर्क में फैल जाएं। तो जितने भी रिसोर्सेज वगैरह आपके नेटवर्क में चल रहे हैं सभी को ये एक्सेस कर सकता है और पूरे सिस्टम को या होस्ट सिस्टम को डैमेज कर सकता है। तो इसका मेन मोटो यही होता है वॉर्म का। और क्या होता है, जो अटैकर्स होते हैं वो worms पेलोड का यूज़ कर सकते हैं ताकि वो इंस्टॉल कर सके बैकडोर अटैक को, बैकडोर एंट्री लेने के लिए, और इसका यूज़ करते हैं अटैकर्स लोग। अब देखते हैं यहाँ पे जो worms होते हैं वो कैसे virus से डिफरेंट होते हैं। तो हमारे जो पहला वाला है, अब जो हमारे वायरसेस होते हैं वो रेप्लिकेट करते हैं अपने आप ही, और जो हमारे जो worms होते हैं पूरे नेटवर्क में फैल जाते हैं, जहाँ पे हमारे जो इन्फेक्टेड नेटवर्क्स हैं उसी में पूरे नेटवर्क में फैल जाते हैं ये लोग। तो मैं यहाँ पे थोड़ा डिफ्रेंशिएट कर देता हूँ आपको कि डिफरेंस क्या है बिटवीन वायरसेस एंड worms के बारे में। तो वायरसेस क्या होते हैं, वो सिस्टम को इन्फेक्ट करते हैं और खुद को एक एग्जीक्यूटिबल प्रोग्राम या फाइल के अंदर एग्जीक्यूट कर देते हैं, मतलब खुद को आप प्लेस कर देते हैं। और जबकि worms होते हैं वो क्या करते हैं, अपने आप को एक्सप्लॉइट करते हैं और जितने भी बग्स वगैरह होते हैं किसी भी सॉफ्टवेयर के अंदर उसके अंदर अपने आप को रेप्लिकेट कर देते हैं। जो virus होता है वो क्या करता है, वो आपकी कोई भी फाइल्स या कंटेंट को डिलीट कर देता है और उसकी लोकेशन को चेंज कर देता है आपके सिस्टम के थ्रू। बट जो worms है वो टिपिकली ऐसा करते हैं, जो worms होते हैं वो आपके प्रोग्राम्स को मॉडिफाई नहीं करते। और जो virus होता है वो उतनी तेज़ी से फैलता है जितना का उसको प्रोग्राम किया प्रोग्राम किया गया है कि कितनी जल्दी वो फैलेगा। लेकिन वो जो worms होता है वो है ना virus से भी बहुत तेज़ फैलता है पूरे सिस्टम में, रैपिडली एक्शन होता है उसका। लेकिन जो वायरसेस होते हैं उसको है ना अपने सिस्टम से रिमूव करना बहुत ही मुश्किल होता है, लेकिन अगर आप worms को अगर रिमूव करना चाह रहे हो तो ये बहुत ही ईजी तरीके से हो जाता है। अब जो antivirus होता है वो कैसे काम करता है, जो हम जानेंगे antivirus सेंसर के बारे में। antivirus काम कैसे करता है, एक्चुअली क्या होता है, ये जो antivirus सेंसर है वो एक सॉफ्टवेयर है। आ, वो आपके सॉफ्टवेयर जितने भी computer में सॉफ्टवेयर डले हुए हैं उनको डिटेक्ट करता है, एनालाइज करता है कि कौन कौन से मैलिशियस कोड्स चल रहे हैं उसके द्वारा उसके सिस्टम में, और सभी को ये इकट्ठा करता है, फिर आपको ये रिपोर्ट जनरेट करके देता है। अगर आप अपने किसी भी malware या के बारे में जानना चाह रहे हैं कि आपके सिस्टम में कोई malware अटैक वगैरह नहीं है, तो आप Avast online scanner, threat expert, malware protection centre, Metascan online, इसके द्वारा भी आप ऑनलाइन सर्विसेज का यूज़ कर सकते हैं और अपने सिस्टम के malware के बारे में एनालिसिस रिपोर्ट ले सकते हैं। तो आप इन वेबसाइट पर जा सकते हैं और वहाँ से आप डिटेल ले सकते हैं अपने कंप्यूटर्स के बारे में। तो चलिए गाइस, यहाँ पे हम एक एंटी trojan सॉफ्टवेयर जो कि हमारा है trojan हंटर नाम का एक एप्लीकेशन है, जिसकी मदद से आप एक एडवांस सॉफ्टवेयर है जिससे आप अपने malware को स्कैन कर सकते हैं और जो कि आपके सिस्टम में है कि नहीं है, और जितने भी स्पाईवेयर ट्रोजन्स हैं सबके बारे में आपको डिटेल देता है। तो आप इस टूल का यूज़ करके आप अपने सिस्टम के बारे में डिटेल ले सकते हैं कि कौन कौन से trojan है कि नहीं। यहाँ पे मैं कुछ आपको एंटी trojan सॉफ्टवेयर्स के नाम बता रहा हूँ, जिसकी मदद से भी आप अपने ट्रोजन्स के बारे में जान सकते हैं कि आपके सिस्टम में कोई trojan है कि नहीं है। तो आप एक multi sorry anti malware bio clean और super anti spyware, anti hacker, trojan remover, soft spicy, twister antivirus और जो भी आपको एटसेट्रा एटसेट्रा यहाँ पे आपको सॉफ्टवेयर्स के नाम दिए हैं, आप नोट डाउन कर सकते हो और उन वेबसाइट्स पर जाके किसी भी एक वेबसाइट पर चले जाइएगा, आपको वहाँ पे इसकी लिस्टेड इंक्वायरी रिपोर्ट मिल जाएगी कि आपके सिस्टम में कौन कौन से ट्रोजन्स हैं। तो लास्ट में मैंने आपको बताया था कि हम जानेंगे कि पेन टेस्टिंग कैसे किया जाता है ट्रोजन्स और बैकडोर्स के ऊपर। तो यहाँ पे क्या होता है, तो आप अपने स्कैन करें ओपन पोर्ट्स को, फिर वहाँ पे पीछे देखें कौन कौन सी सर्विसेज चल रही है और अपने स्कैन करें जितने भी रजिस्ट्री एंट्री है और जितने भी ड्राइवर्स इंस्टॉल्ड हैं आपके सिस्टम में उसको आप एक बार स्कैन करें और जितनी भी सर्विसेज चल रही हैं आप उसको स्कैन करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपके उसमें बैकडोर एंट्री हुई कि नहीं है। तो फाइनली हमने ये मॉड्यूल ख़त्म कर लिया और इस मॉड्यूल में हमें malwares के बारे में जाना है कि कैसे वो काम करते हैं और क्या क्या नुकसान पहुंचाते हैं आपके सिस्टम को। ट्रोजन्स के बारे में जाना है, रैपर बाइंडिंग के बारे में जाना है, मतलब ताकि आप सिस्टम में कैसे फाइल को एग्जीक्यूटिव फाइल को इनोसेंट लुक दे देता है कि मान लीजिए ये बिल्कुल अच्छी सी फाइल है और आप इसको इंस्टॉल कीजिए और आपका सिस्टम बिल्कुल आसानी से हैक हो जाता है। हमने इसके बारे में इसमें फिर आगे एक्सप्लॉइट किट के बारे में जाना है, और virus के बारे में जाना है कि कैसे अपने आप को सेल्फ रेप्लिकेट करता है, और virus और ट्रोजन्स के बारे में, worms के बारे में हमने डिफ्रेंशिएट जाना है बीच में क्या होता है। और हमने कुछ एंटी ट्रोजन्स और antivirus टूल्स के बारे में जाना है जो हमारे malwares को डिटेक्ट करता है हमारे सिस्टम में कोई malware है कि नहीं। तो thank you for watching, तब तक के लिए बाय बाय। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा, और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि इससे क्या होगा आपको जितनी भी लेटेस्ट वीडियो हमारी वो आपको मिलती रहेंगी। तो I hope आप ऐसे ही हमसे जुड़े रहेंगे, और अगर आप कोई भी डाउट्स है, कोई क्वेश्चन है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट संडे, और आपके लिए लेके आऊँगा मैं दूसरा मॉड्यूल, और उसके बारे में हम जानेंगे जल्दी ही, प्रैक्टिकल भी करेंगे इसके। तो जैसे हम क्या करने वाले हैं आने वाले कुछ दिनों में कि एक सैटरडे सैटरडे हम मॉड्यूल पढ़ेंगे और संडे संडे इसके हम प्रैक्टिकल्स करेंगे। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगी। प्लीज़ लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you for watching, तक के लिए बाय बाय।